नमस्कार आप देख रहे हैं चत्ति गड़ पोलपीडिया मैं हूँ योगेश मिश्रा हम आज पोलपीडिया के सत्रवे एडिशन में बात करेंगे चत्ति गड़ की रायगण लोगसभा सीट के बारे में में पहला चुनाव संपन्न होता है रायगण सीट पर पहली जीत दर्ज करती है अखिल भारती राम राज्य परिशत के उम्मीदवार विजय भूशन सिंग्डेव जीत जाते हैं महां से आम दोर पर भारती एंदा प्राटी कॉंग्रेस किसी लोगसभा सीट से अपना जीत का बर्चम उस सीट का शुरू करते हैं खाता कोलते हैं विजय भूशन सिंग्डेव जो की राजगराने के थे जस्पूर राजगराने के थे वहां के राजा देव शरम सिंग्डेव के पुत्र थे विजय भूशन सिंग्डेव जिस तरह से वहां पर आगास करते हैं आप समझ यानि कि ठीक पांस साल बाद दूसरे चुनावां में सारंगल के राजा नरेश चंदर सिंग की उत्मी रजनी गंधा देवी से चुनाव ड़ती हैं और जीट जाती हैं। इस बार रजनी गंधा को टिकट मिलता है कॉंग्रेस से और कॉंग्रेस अपना रायगर सीट से खाता खोलती है पिछले चार कारेखाल से अगर मैं देखूं तो भार्दी यल्ता पार्टी के विश्णु देवसाय रायगर से जीतते चले आ रहे हैं रायगर सीट 25 साल कॉंग्रेस और 20 साल भाजपा के विश्णु देवसाय में कॉंग्रेस की आरती सिंग को 2,16,750 वोटों से हरा दिया विश्णु देवसाय को 6,62,478 वोट मिले और आरती सिंग को 4,45,728 वोट प्राप्त हुए भाजपा का रायगर में 2014 में वोट शेयर था 53.16 पीजदी जबकि कॉंग्रेस का वोट शेयर था 35.77 पीजदी अन्य सभी दलों का अगर मैं वोट शेयर देखूं तो उनका टोटल वोट शेयर हो जाता है 60.6 वीजदी पांक सार पेले रायगर लोगसाभा सीथ में कुल मंद आता थे सोलह लाख चब्विस हजार नौसो उन्चास 50 प्रदिशत 50 प्रदिशत प्रदिशत पुरुष और पुन्चास दशमलोग 6 शेयर प्रदिशत महिलाएं तो रायगर में पिछले लोगसाभा चुनाओं में चब्विस हजार प्रदिशत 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 पुटिंग हुआ था पुल मद दाता जिरोंने पार्डिसिपेट किया उसका नंबर था बारा लाख शारीज लेयार दो सो उन्निस और पॉलिस्टेशन्स थे 2180 महतपूर तत्य संध्या रायगर सीट के बारे में सांगर खरसिया और धरम जाएगा हाली में जब 2018 के एंड में जब चुना हुआ विधान सभाग का उस समय कॉंग्रेस ने रायगर लोग सभाग के अंतर जितने सीट थे आठ के आठ सीट सभी में जवर्तस तरीगे से जीत दर्ज की यह भारती अंतरपाटी के बहुत बड़ जीत हासिल की है तो वो था रायगर लोगसभा सीट तो नंदकुमार साय दो में ही स्टी सीट से सर्पुजा और रायगर नंदकुमार साय रायगर में पहली बार 1989 में 1989 में जीते तब उनका कारेकाल दो वर्ष का था 1996 में भाजपा के नंदकुमार साय एक बार फिर रायगर से जीतते हैं इस बार भी उनका कारेकाल दो वर्ष का रहा 2004 में नंदकुमार साय ने सर्पुजा लोगसभा सीट से जीत दर्च कर पाँच वर्ष का कारेकाल पूर्ण किया 1998 में कॉंग्रेस के अजीद जोगी रायगर से चुनाव लड़े और अपनी पहली जीत हासिर की। कॉंग्रेस में अजीद जोगी का ग्राफ फिर बढ़ता चला गया। नवंबर 9-2000 को वे 36 गड़ के पहले मुख्यमंत्री बने ही। जून 6-2016 को अजीद जोगी ने कॉंग्रेस सिन्ना का तोड़ दिया और चेतरी दर बनाया जिसका नाम है जन्ता कॉंग्रेस चत्तिस गड़ और इसके बाद चत्तिस गड़ में एक तीसरी पॉलिटिकल पार्टी का उदय हुआ और पिछले विरान से बचुनाओं में जोकी